हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel biology Sewa में। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि री नीट अब नहीं होगा तो अब कट ऑफ क्या रहेगा। तो चलिए चलते हैं, बात कर लेते हैं पहले एमबीबीएस सीट्स कितनी हैं। टोटल बात करें कि एमसीआई के अकॉर्डिंग जो एमबीबीएस की सीट हैं वो है करीब एक लाख छः हज़ार तीन सौ तैंतीस सीट एमबीबीएस की कुल हैं, जिसमें से गवर्नमेंट सीट की बात कर लें तो पचपन हज़ार छः सौ अड़तालीस सीट गवर्नमेंट की हैं और पचास हज़ार छः सौ पचासी सीट हमारी प्राइवेट कॉलेज में है। और बात कर लेते हैं कि NEET 2024 में आ, कितने कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया, कितनी कैंडिडेट रजिस्टर्ड थे। तो हमारे चौबीस लाख छः हज़ार उनासी करीब कैंडिडेट यहाँ पे रजिस्टर्ड थे, जिसमें से बहत्तर हज़ार सात सौ बयासी कैंडिडेट एबसेंट हुए थे और प्रेजेंट की जो संख्या थी वो तेईस लाख करीब तैंतीस हज़ार दो सौ सत्तानवे कैंडिडेट थे। और जिसमें से बात करें कि जो नीट का, जैसा कि सभी लोग आप जानते हैं कि 720 मार्क का हमारा जो है पेपर होता है, उसमें से करीब 75 स्टूडेंट ऐसे थे जिन्होंने 720 में 720 मार्क्स प्राप्त किए और 650 मार्क कर, प्राप्त करने वाले करीब 30,000 से ज़्यादा विद्यार्थी थे। तो ये कट ऑफ की बात करते हैं कितना जाएगा। तो अब बात करते हैं All india Quota की। All india Quota हमारा 15% होता है। किसी स्टेट का All india Quota ज़्यादा भी जाता है, किसी का स्टेट वाइज का कम भी होता है All india Quota. तो बात करते हैं जैसे कि इसको एक एग्जांपल के द्वारा समझते हैं। एग्जांपल जैसे एक कोई कॉलेज है जिसमें 100 सीट हैं, तो 100 सीट में क्या होगा कि इसमें 15 सीट जो होंगी हमारी All india Quota के थ्रू होंगी और उसमें 85 मतलब 85 सीट जो है हमारी स्टेट कोटा की होंगी। जैसे यूपी का कोई कॉलेज है उसमें 100 सीटें हैं, तो यूपी के बच्चों के लिए वो 85 सीट होंगी और All india Quota के लिए 15 सीट होंगी। ऐसे ही एक कोई कॉलेज है किसी स्टेट का, इसमें 200 सीट हैं। 200 सीट की बात कर लें तो उसमें से केवल 30 सीट मतलब 30 सीट All india Quota के थ्रू होंगी और 170 सीट स्टेट कोटा के लिए होंगी। तो नीट में एक लाख स्टूडेंट की बात कर लें हम लोग, जैसे कि एक लाख सीट हैं एवरेज मान लेते हैं हम लोग।
हज़ार हमारी क्या है, पचास हज़ार हमारी क्या है गवर्नमेंट सीट, और पचास हज़ार को हम पंद्रह परसेंट देखेंगे तो हमारी हो गई कुल पचहत्तर सौ सीट जो है All india Quota के थ्रू भरी जाएंगी।
नेक्स्ट बात करते हैं क्या होगा। नेक्स्ट हमारी कट ऑफ। कट ऑफ के बारे में बात करेंगे। एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, सेफ स्कोर क्या होगा। तो 2023 की बात कर लें, जनरल की जो कट ऑफ थी 610 थी, ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ थी 600 थी, ओबीसी की कट ऑफ जो थी 605 थी और एससी और एसटी की बात करें तो 500 एससी की थी 505 और एसटी की थी 460। तो एक्सपेक्टेड कट ऑफ 2024 की बात कर लें तो जनरल की जो रहेगी वो 630 रहेगी और ईडब्ल्यूएस की रहेगी 626 प्लस माइनस एक दो नंबर हो सकता है। ओबीसी कट ऑफ की बात कर लें तो 620 जाएगी और एससी की बात कर लें 530 और एसटी की 480। इसमें दो तीन नंबर का प्लस माइनस हो सकता है। तो ऐसे ही वीडियो में बने रहिए हमारे साथ और आपको हम बताएंगे कि इसकी काउंसलिंग स्टार्ट होने वाली है और इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड रहेंगे, सारी जानकारी मैं अगले वीडियो में आपके लिए लेके आऊँगा। Okay video, thank you.